आज के हमारे स्पीकर हैं doctor D Balachandran sir. Sir professor हैं MD paediatrics in homeopathy, senior medical officer हैं एम्स पटना में, और इसके पहले सर आरकेडीएफ यूनिवर्सिटी भोपाल में प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन डिपार्टमेंट के एचओडी और फॉर्मर प्रोफेसर थे। तो आज का सर का टॉपिक है एलेन्स की नोट्स को समझना। मैं सर से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो आज का अपना सेशन।
अभी देखिए, is it visible?
Yes sir, yes sir.
Okay fine, ठीक है। तो आज हमारे टॉपिक है कि एलन्स की नोट्स को आसान तरीका से कैसे पढ़ना है। मुझे पूरा यकीन है कि इधर जो भी लोग हैं आज के IFPH के शाम के वेबिनार में, सभी लोग ने एलन्स की नोट्स तो पढ़ा होगा या पढ़ रहे होंगे, क्योंकि BHMS ज्वाइन करने में विद्यार्थियों का सबसे पहले जो एक्सपोजर होता है मेट्रिया मेडिका के, सीधा बोरिक से या केंट से या मेट्रिया मेडिका प्यूरा से या क्लार्क्स डिक्शनरी से नहीं होता है। सबसे पहले उनका जो एक्सपोजर है in a less placid manner होता है एलन्स की नोट्स। फर्स्ट ईयर में जो भी मेट्रिया मेडिका में जो भी ड्रग्स है, हमारे टाइम में फर्स्ट ईयर में सत्तर मेट्रिया मेडिका के ड्रग्स थे, अभी तो धीरे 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 कम हो गया। लगता है आज इस जमाने में अभी कुछ पच्चीस या बीस ड्रग होगा फर्स्ट ईयर में, just correct me if I am wrong. पच्चीस ड्रग में थोड़ा बहुत पॉलीक्रेस्ट है, थोड़ा बहुत स्पेसिफिक मेडिसिन है। ऐसा उन्होंने फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को मेट्रिया मेडिका से एक्सपोज करने के लिए कम ड्रग रखा था फर्स्ट ईयर में। एंड ये जो भी ड्रग्स पढ़ाया जाता है फर्स्ट ईयर में मेट्रिया मेडिका में कॉलेजेस में, तो मोस्ट ऑफ द ड्रग्स या I can say कि पूरा ड्रग्स जो है वो एलन्स की नोट से पढ़ाते थे। क्यों? इसलिए बच्चों लोग को समझना बहुत आसान है एंड वॉल्यूमनेस नहीं है। वॉल्यूमनेस इन सेंस बोरिक अगर लेके पढ़ेंगे एक ड्रग एकोनाइट मान लो, या नहीं तो आप एलन केंट्स मेट्रिया मेडिका लेके पढ़ेंगे एकोनाइट, तो बच्चों लोग को कंफ्यूजन हो जाता है फर्स्ट ईयर में। आगे आगे वो पढ़ने का अलग मजा है, वो बात अलग है, बट फर्स्ट ईयर में that becomes very voluminous for the students. बच्चों लोग को बहुत थोड़ा सा उसके ऊपर दबाव पड़ता है। इसीलिए तो सबसे फर्स्ट ईयर में uh, जो भी मेट्रिया मेडिका का ड्रग्स जो पढ़ाते हैं वो एलन्स की नोट से पढ़ाते हैं, ताकि लोगों को उसको अध्ययन करना, मतलब रट्टा मारना और एग्जाम में लिखना या वाइवा अटेंड करने में आसान पड़ता है, इसीलिए। एंड सेकेंड ईयर ऑनवर्ड्स बाकी जो मेट्रिया मेडिका किताबों है, जैसा बोरिक हो गया या उसके बाद एन एम चौधरी हो गया किताब जो, और उसके अलावा अगर देखेंगे तो फाटक्स मेट्रिया मेडिका हो गया, तो बाकी मेट्रिया मेडिका आने लगेंगे सेकेंड ईयर से। बट फर्स्ट ईयर से लेकर फाइनल ईयर तक I can say, या उसके बाद प्रैक्टिस में भी जब गुजर जाएंगे, तो जो किताब हमारे पास रहना चाहिए या जो किताब हमारे पास रह चुका है पहले से, वो है एलन्स की नोट्स। तो हम काफी सालों से इसको पढ़ाई करने का प्रयास कर रहे हैं और पढ़ते भी, बट ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो तरीका फॉलो कर रहे हो वो गलत है और मैं जो तरीका मैं आपको मैं पढ़ाने वाले हूँ आज वो सही है। ये विवाद के ऊपर है, मतलब बाहर है।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरा मेथड ऑफ टीचिंग ही सबसे बेस्ट है, आप ऐसा ही पढ़ना चाहिए, ये तो आपके ऊपर है। मैं तो आपको एक गाइडेंस या तरीका मैं बता रहा हूँ कि ऐसा पढ़ेंगे तो और आपको मतलब अच्छा तरह से की नोट्स को समझ सकता है और की नोट्स को सही, सही इस्तेमाल आपके प्रैक्टिस में कर सकते हैं। तो जाएंगे आज के वेबिनार में, आगे मैं पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो जो किताब हम यूज कर रहे हैं तो वही है एलन्स की नोट्स विद बवल नोसोड्स, है ना। एलन्स की नोट्स खाली एलन्स की नोट्स नहीं है, एलन्स की नोट्स में बवल नोसोड्स का भी दिया है, है ना। आखिरी में अगर देखेंगे तो बवल नोसोड्स पूरा, वो कैसे उसका आविष्कार हुआ, कौन आविष्कार किया, बैच पैटरसन का क्या रोल है, और उसके बाद थोड़ा बहुत बवल नोसोड्स का नाम और उसका जो मेटेरिया मेडिका सब दिया है। तो एलन्स की नोट्स में एलन्स की नोट्स भी है दवाई के, उसके अलावा आखिरी में हमको बवल नोसोड्स भी दिया है, ठीक है। तो मेटेरिया मेडिका में जितना भी किताब हो, अगर आप पूछेंगे तो वो सब उस किताबों में सबसे पॉपुलर कौन सा है तो लोग बताएंगे कि एलन्स की नोट्स ही है, नो डाउट। वो ओपिनियन डिफर होता है लोगों के ऊपर। आप किसी के पास जाके पूछेंगे तो वो बोल सकता है कि नहीं केंट ही बहुत पॉपुलर किताब है, कोई बोल सकता है कि बोरिक ही बहुत पॉपुलर किताब है मेटेरिया मेडिका में, कोई बोल सकता है कि मेटेरिया मेडिका प्यूरा ही बहुत पॉपुलर है। तो लाइकवाइज ओपिनियन डिफर होता है लोगों के ऊपर, बट जनरली स्पीकिंग अगर स्टूडेंट्स के पास जाके पूछेंगे आप, कोई कॉलेज में सर्वे करने के लिए कोशिश कर रहे हैं मान लीजिए ना, फर्स्ट ईयर बच्चों के साथ सेकंड ईयर बच्चों के साथ आप पूछ रहे हो कौन सा मेटेरिया मेडिका फॉलो करते हो, कौन सा सबसे अच्छा लगता है, सब लोग बोलेंगे एक ही साथ एक ही शब्द में कि एलन्स की नोट्स ही है। क्यों? क्योंकि वो आसान है, और दूसरी बात यह है कि ज्यादा वजन नहीं है किताब की, आप आराम से ले जा सकते हैं, ले आ सकते हो। एंड आप ग्रैंड ओल्ड प्रैक्टिशनर्स के एलन्स की नोट्स जो कॉलेज के टाइम में यूज किया ना, उसको फेंका नहीं जाता, वो रखे रहता है। कारण इसलिए कि क्लास जब लेते रहते हैं मेटेरिया मेडिका का टीचर्स, वो कोई भी क्लिनिकल टिप बोलेगा या कोई पॉइंट्स बोलेगा उसको सीधा अंडरलाइन करेंगे हम। किसी का भी मेटेरिया मेडिका अगर एलन्स की नोट्स का देखेंगे तो वो एकदम साफ सफेद नहीं रहता है, वो रद्दी जैसे रहता है। कारण मेरा भी देखिए, मेरा भी ऐसे ही रहेगा, एलन्स की नोट्स फटा हुआ इधर उधर, कहीं मैंने स्लिप्स अटैच किया, कहीं मैंने चिपकाया, कोई मैंने लाल पेन से अंडरलाइन किया, कोई मार्कर यूज किया, और दो लाइन के बीच में मैंने कुछ लिखवा दिया। जैसा आ, केंट के पास जो लिपेस किताब था, जिसने उन्होंने उनका आ, मतलब रेपर्टरी लिखने के पहले उन्होंने जो इंटरलीव किया था, वैसा ही सबका किताब रहता है ऑलमोस्ट, जो स्टूडियो से मेटेरिया मेडिका उनके लिए कह रहा हूँ, ठीक है। एंड मेरा हालत ऐसा था कि एलन्स की नोट्स में मुझे पेजेस कम पड़ रहे थे, तो मैंने बाइंडिंग के लिए जब दिया था उनको बोले कि 10, 15, 20 extra A four paper Allen's की नोट्स के साइज के हिसाब से कटा के आगे और पीछे किताब में उसके साथ आप बाइंडिंग कर दीजिएगा, ताकि उसमें मैं नोट्स लिखूं।
ठीक है, तो ऐसा है स्थिति एलन्स की नोट्स की। एलन्स की नोट्स मतलब that, that is can not be neglected. आप, अ, जब से फर्स्ट ईयर में ज्वाइन करेंगे उसके बाद प्रैक्टिस के बाद भी उसका काम कभी ना कभी आता ही रहता है। ठीक है, तो it's a very concise book, बहुत छोटा सा किताब है, ज्यादा वजन नहीं है, एंड उसमें बहुत कुछ चीज दिया है। ठीक है, एंड ये पॉपुलर इसलिए है लोगों के बीच में क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिवनेस, कॉम्प्रिहेंसिवनेस मतलब क्या है, इतना बड़ा चीज को एक छोटा सा जगह पे बताना, एक समरी जैसे, तो वो है कॉम्प्रिहेंसिवनेस। एंड प्रिसाइजनेस, प्रिसाइजनेस मतलब क्या है, उसमें आप कोई भी लाइन कह नहीं सकता कि ये झूठ है, ये काम में नहीं आएगा, ये ऑथर ने इमेजिन किया है, उसके मतलब जो भी, अ, ब्रह्म से ये लिखा है, ये नहीं है, ये सब क्लिनिकली वेरीफाइड है। ठीक है, एंड ये एलन्स की नोट्स किसके ऊपर लिखा जाता है, Allen's Keynotes is based upon Hering's guiding symptoms. ये आप लोग सभी लोग याद रखना चाहिए। एलन ने खुद उनके प्रैक्टिस में थोड़ा बहुत चीज उन्होंने देखे प्रैक्टिकली, उसको इंक्लूड किया, बट मेजोरिटी ऑफ दी जो, अ, किताब है जो एलन्स की नोट्स की, वो किससे मतलब मांगा जाता है, वो हेरिंग्स गाइडिंग सिम्टम्स के ऊपर बेस किया जाता है। एंड आपको पता ही होगा हेरिंग्स गाइडिंग सिम्टम्स कितना मोटा है, दस वॉल्यूम्स है, बराबर। दस वॉल्यूम को उन्होंने कंसाइज करके एक छोटा सा किताब के अंदर ले आया, राइट। तो ऑथर आपको पता है हेनरी क्ले एलन, वही है ऑथर है एलन्स की नोट्स के। एंड वो 1836 से लेकर 1909 तक वो रहा था इस प्रकृति में, ठीक है। वो एक अमेरिकन होम्योपैथ थे जो, अ, यूएस आर्मी में, मतलब, अ, अ, ये अमेरिकन आर्मी में ऐसे सर्जन काम किया था, ऐसे एलोपैथिक सर्जन काम किया था, ठीक है। उसके बाद उनको एक रुचि आएगा होम्योपैथी के ऊपर, एंड होम्योपैथी वही मतलब आर्मी के जो भी मरीजों हैं उनके ऊपर उन्होंने प्रयास करके या उसको यूज करके फिर रिजल्ट्स गेन करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो यूएस आर्मी में आपको पता ही होगा कि यूएस आर्मी में doctors कितना प्रोफिशिएंट होना चाहिए, कितना नॉलेजेबल होना चाहिए, एंड मरीजों को इंस्टेंटली रिलीफ देना चाहिए, क्योंकि आर्मी में बहुत ज्यादा पेशेंट घायल होके आता है, जो भी आर्मी में जो भी, अ, सिपाही लोग हैं, तो उसके लिए झटके से दवाई काम करना चाहिए। तो वो आप पूरा मेटेरिया मेडिका पार्ट करके अध्याय करके रखेंगे तभी तो इंस्टेंटली आप मेडिसिन ढूंढ सकते हो। तो आपको पता है कि अभी देखिए अब एलन का कितना बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है। यूएस आर्मी में अगर ऐसे होम्योपैथ जैसा काम करना चाहिए तो झटके से फटक से आपको दवाई निकलना, निकलना जरूरी है। तो उतना बहुत नॉलेजेबल था एलन ने। एंड एलोपैथिक सर्जन था, तो उनको बीमारी, कौन सा बीमारी में कौन सा दवा इस्तेमाल किया जाएगा था, कैसे रिजल्ट मिलेगा, उनका अच्छा तरह जानकारी था। तो उनको होम्योपैथी का स्कोप भी पता होता और लिमिटेशन भी पता होता, इसलिए तो उसको होम्योपैथी इस्तेमाल करने में या लोगों के ऊपर, मरीजों के ऊपर प्रयास करने में ज्यादा डिफिकल्टी नहीं रहा, ठीक है। तो एलन्स की नोट्स में अगर आप देखेंगे तो 188 मेडिसिन, ओके, 188 दवाइयों हैं जो पॉलीक्रेस्ट है, मोस्ट ऑफ द मेडिसिन, बहुत ज्यादा मेडिसिन पॉलीक्रेस्ट है और दिन बाय दिन डे टू डे एक्टिविटीज में वो दवाई यूज किया जाता है, ठीक है। एंड, uh, आप अगर एलन्स की नोट्स देखेंगे तो उसमें आप दो तरीका का प्रिंट्स या तीन तरीका का प्रिंट्स दे सकते हैं। एक ऑर्डिनरी रोमन लेटर देख सकते हो जहाँ पे सिम्टम्स लिखा रहता है, एंड और दो, uh, टाइप्स है, एक इटैलिक्स होता है, ओके, एंड तीसरा बोल्ड प्रिंट्स होता है। जनरली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह तैयार होता है ना, या मेटेरिया मेडिका के, अ, क्वेश्चन पेपर्स हो, एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चंस, वो इटैलिक्स और बोल्ड लेटर से ज्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। तो यही पॉइंट्स दो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी, कोई भी अगर एंट्रेंस एग्जाम हो या आपके यूपीएससी, एमपीएससी कोई भी प्रिपरेशन अगर होगा, ठीक है, तो उसके लिए अगर आप देखेंगे तो ज्यादातर एलन्स की नोट्स के जो इटैलिक्स और बोल्ड है वही पूछा जाता है और पूछते हैं कि कौन सा भी दवाई में ये दिया जाता है, ठीक है। तो वैसे क्वेश्चंस निकालता है, इटैलिक्स और बोल्ड लेटर्स के बारे में बात करना चाह रहे हैं, right. And italics bold letters क्या देते हैं, वेटेज ऑफ द मेडिसिन, मतलब सिम्टम्स के ऊपर क्या वेटेज दिया सकता है। आपको तो पता है ऑर्डिनरी रोमन है एक मार्क है अकॉर्डिंग टू केंट, है ना, एंड इटैलिक्स है दो मार्क है, बोल्ड प्रिंट्स है तीन मार्क है, ठीक है। लाइकवाइज ये वेटेज ऑफ द सिम्टम्स को पता जाता है जहां पे एलन्स की नोट्स में दिया है, राइट। इतना तक है। एंड आगे ये आइए, मैंने आपको कहा था कि एलन्स की नोट्स किसके ऊपर बेस करके लिखा जाता है, it is predominantly based upon guiding symptoms of Hering together with Allen के ओन एक्सपीरियंसेस है उनके प्रैक्टिस में, वो भी इंटरलीव किया जाता है, ठीक है। आप देखा ही है, देख रही जी कितना वॉल्यूम्स है गाइडिंग सिम्टम्स के, दस वॉल्यूम है और हर एक किताब के साइज देखिएगा। ये हेरिंग ने खुद समझ लिया कि इतना वॉल्यूमिनस किताब कोई इंसान नहीं पढ़ सकता, हमने लिटरेचर बना के रखा, फिर भी प्रैक्टिकली अगर देखेंगे तो प्रैक्टिस में कोई भी इतना ज्यादा, अ, किताब को लेकर रेफरेंस नहीं कर सकते। इसलिए उन्होंने क्या किया, ये तो ऑलमोस्ट हो गया ना लॉ प्रैक्टिशनर जैसे, आप कोई वकील के पास जा रहे हो, उनके कैबिन में चेम्बर में देखा होगा पीछे पूरा इंडियन पिनल कोड का किताब लिखा रहता है, रखा रहता है, अ, शेल्फ में रेफरेंस के लिए। Likewise guiding symptoms of materia medica, uh, Hering का ऐसे रेफरेंस किताब हम ले सकते हैं प्रैक्टिस में, ठीक है। एंड उसके बाद हेरिंग ने क्या किया, वो सभी को कंडेंस करके एक सिंगल किताब ले आया, क्योंकि दस वॉल्यूम तो बस की बात नहीं है सबको पढ़ना, तो मैं क्या करूं, इसको मैं थोड़ा कंडेंस करूं। कंडेंस मतलब क्या है, उसका वॉल्यूम्स कम करूं एंड कम करके एक ही किताब में ले आऊं सब कुछ, जैसा केंट्स मेटेरिया मेडिका जैसा एक ही किताब में जिसमें सभी दवाइयों जो हेरिंग्स गाइडिंग सिम्टम्स दस वॉल्यूम में दिया हुआ है उसको कंडेंस करके ले आए एक सिंगल किताब, जिसको कहते हैं हम कंडेंस्ड मेटेरिया मेडिका। उसके बावजूद भी लोगों को दिक्कत पड़ा कि ये कंडेंस्ड मेटेरिया मेडिका पढ़ने के लिए, क्योंकि वो भी वॉल्यूमिनस था। तो फिर एलन ने क्या किया कि कैसे भी हेरिंग्स गाइडिंग सिम्टम्स को लोगों तक पहुंचना है, ताकि उसमें बहुत कुछ चीज दिया है जो प्रैक्टिकली काम में आएगा बहुत। तो ये सोचकर उन्होंने क्या किया, उसको और कंडेंस किया है, सुपर कंडेंस एंड एलन्स की नोट्स ले आया, ठीक है। तो जनरली होम्योपैथी में एक डिक्टम है कि सिंगल पेज, एक guiding symptom of materia medica जो हेरिंग दिया है, जो एक पेज का सिम्टम है is equal to one paragraph in Boericke's materia medica. मतलब एक दवाई अगर आपने ले लिया, वो दवाई में एक पन्ना में जो दिया है पूरा सिम्टम्स, गाइडिंग सिम्टम्स में, उसको कंडेंस करके एक पैराग्राफ में ले आया, कहाँ पे? बोरिक्स मेटेरिया मेडिका में। एंड बोरिक में दिए वाले एक पैराग्राफ को और कंडेंस करके एक सिंगल लाइन में ले आया एलन ने उनके की नोट्स में। ठीक है, अब देखिए फिर कितना महत्व है, एक सिंगल लाइन है बट उसके पीछे अगर हम खोजे जाएँगे तो फिर हमको वॉल्यूमिनस लिटरेचर मिलेगा। उसको कंडेंस, सुपर कंडेंस करके हेरिंग ने, अ, मतलब, अ, एलन ने उनके की नोट्स बनाया है। ठीक है, तो ये है शॉर्ट स्टोरी कि की नोट्स कैसे आया एक्चुअली एलन की। राइट, तो कैसे पढ़ना है, अभी तो आएँगे मुद्दम में हम, मैंने इंट्रोडक्शन तो दे दिया, अभी एलन्स की नोट्स पढ़ेंगे कैसे आसान से, तो मैंने थोड़ा बहुत पॉइंट्स इसमें निकला है, तो ऐसे हम पढ़ सकते हैं कि पहले आप एलन्स की नोट्स में जो दिए वाले सिम्टम्स उसको पढ़िए, एंड जो लाइन दिया है की नोट्स के उसके बीच में क्या बोलना चाह रहे हैं ये भी पढ़ना जरूरी है। दूसरा क्या है, सिमिलर मेडिसिन साथ में पढ़िएगा। सिमिलर मेडिसिन का मतलब एक सिम्टम दिया है उसके ब्रैकेट में और एक मेडिसिन दिया है, तो मतलब दोनों मेडिसिन के बीच में कुछ कनेक्शन है, तो ये भी पढ़ना जरूरी है वो दवाई के साथ साथ। ठीक है, एंड पढ़ने के वक्त ये भी देखना चाहिए कि वो दवाई, हम जो दवाई जिसमें वो दिया है ऐसे रेफरेंस, उसे कैसे अलग होता है, क्योंकि होम्योपैथी अल्टीमेटली वही है, trying to differentiate between similars, है ना, एक ही जैसा दवाई को कैसे हम अलग करें, वही है हमारा, अ, मेटेरिया मेडिका की जो, अ, पढ़ाई है। तो इसीलिए कोई भी दवाई अगर ब्रैकेट में दिया जाता है तो आप जाके वो दवाई में पढ़िएगा कि ये दवाई हम जो दवाई जहाँ पे उन्होंने रेफरेंस दिया है उस दवाई से कैसे अलग होता है। ठीक है, तो एलन्स के नोट्स पढ़ते वक्त ये भी ध्यान दीजिएगा, कोई वर्ड्स कोई ड्रग्स में वापस बार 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 लिखा जाता है, अ, एलन ने, तो कौन सा वर्ड्स है वो क्यों बा-, बार बार रिपीट किया जाता है? बार बार इसलिए रिपीट किया जाता है कि वो वर्ड का महत्व है वो पर्टिकुलर ड्रग में, एंड ये पेशेंट में भी दिख जाता है। तो कौन सा वर्ड है जो बार बार रिपीट होते जाता है एक ड्रग पढ़ने में, इसके ऊपर ध्यान देना होगा। And learn the symptoms of drugs carried elsewhere. कभी-कभी पढ़ने वक्त क्या होता है कि एक दवाई के अंदर उसका पूरा सिम्टमेटोलॉजी नहीं दिया जाता है, कभी-कभी उसका टुकड़ा, मतलब वो दवाई के अंदर जो भी सिम्टम्स है वो दूसरे कई दवाई में दिया जाता है। तो आपको ये मत समझ लीजिएगा एक दवाई मैंने पूरा पढ़ लिया तो मतलब वो दवाई हो गया कंप्लीट, ये नहीं है। वो दवाई के अंदर जो भी ब्रैकेट में दिया जाता है वो दवाई को भी साथ में कंपैरिजन करके डिफरेंशिएट करके पढ़ना जरूरी है। साथ साथ में कभी-कभी ये भी दिया जाता है कि एक दवाई आप पढ़ रहे हो उसमें आप पूरा पढ़ के खत्म कर दिया तो मतलब दवाई खत्म हो गई, ऐसा नहीं है कि उसका कोई भी बॉडी पार्ट्स में जो भी सिम्टम्स है वो दूसरा कई द-, दवाई में दिया जाता है। अब जब भी वो मिलता है वो आप वो दवाई के साथ जोड़ के रखना चाहिए। इसलिए मैं बोला कि एक्स्ट्रा पन्ना लेके उसमें अरेंज करना है ताकि दवाई के बीच में आप लिख सकते हैं।
ठीक है। एंड उसके बाद एलेंस में ये खासियत बात है कि ड्रग्स में, बहुत ज्यादा ड्रग्स में मरीजों का कॉन्स्टिट्यूशन दिया जाता है। फर्स्ट फ्यू लाइंस, मतलब जब दवाई पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो उसी में कॉन्स्टिट्यूशन दिया जाता है एक शॉर्ट स्वीट पैराग्राफ में कि पेशेंट का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे रहता है लाइंस में, ये पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। रेमेडी रिलेशनशिप, एक आखिरी में जो आता है रिलेशनशिप चैप्टर, जहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री, एनिमिकल, एंटीडोट ये सब दिया जाता है, ये सब पढ़ना जरूरी है। फर्स्ट ईयर में बहुत मुश्किल है, ज्यादातर लोग नहीं पढ़ते हैं, बट जैसा सेकेंड ईयर में पढ़ना स्टार्ट करते हैं, थर्ड ईयर में बिल्कुल चाहिए, फोर्थ ईयर में चाहिए ही चाहिए, क्योंकि एग्जाम्स में, जैसा आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में ये पूछा जाता है कि इनिमिकल क्या है, ये दवाई का एंटीडोट क्या है, कौन सा दवाई इसके बाद नहीं देना है, पहले नहीं देना है, ये सब क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो इसलिए साथ में रेमेडी रिलेशनशिप्स बहुत ब्यूटीफुल पार्ट है ये एलेंस की नोट्स की, वो भी पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये सभी मैंने जो एक्सप्लेन किया आपको, इस, इसको एक एक एग्जाम्पल के लेकर हम अभी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये पॉइंट बताया, in a given remedy the first few lines of introduction are important. कोई भी दवाई पढ़ने के टाइम में वो दवाई के पहले जो दो लाइन तीन लाइन दिया हो ना, उसको बहुत ध्यान से पढ़ना जरूरी है। एग्जाम्पल देखिए, यूफ्रेशिया जब आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है bad effects from falls, contusions और mechanical injuries of external parts. तो ये पढ़ने से आप यूफ्रेशिया भूल जाइएगा। क्वेश्चन आया bad effects from falls, contusions, mechanical injuries of external parts, आपके ऑप्शन में दिया है A arnica, B ruta, C euphrasia and D A and C only. Option क्या रहेगा आपके आंसर? आप आँख बंद करके डालेगा कि option A arnica is the right answer, but आप देखेंगे तो ये यूफ्रेशिया में भी दिया है, ठीक है। एंड यूफ्रेशिया में कहीं बीच में नहीं दिया, स्टार्टिंग ही इससे स्टार्ट होता है, bad effects from falls, contusions, mechanical injuries of external parts. Generally आप पढ़ते हो क्या पढ़ेंगे, यूफ्रेशिया के आई सिम्टम्स पढ़ेंगे, यूफ्रेशिया के नो सिम्टम्स पढ़ेंगे, क्योंकि ज्यादातर यही आता है। एलियम सिपा में जो नेसल डिस्चार्जर कोराइजा जो है वो अक्रिड है, और लैक्रिमेशन जो है एलियम सिपा में वो ब्लैंड है। यूफ्रेशिया में अपोजिट है, यूफ्रेशिया में आंख में जो लैक्रिमेशन आता है वो अक्रिड है, और नाक में से जो डिस्चार्ज आता है वो ब्लैंड है। इतना पढ़ के हम कंप्लीट करेंगे यूफ्रेशिया का। एंड यूफ्रेशिया में और एक की नोट सिम्टम्स भी है कि menses lasting for one day और one hour only, short menses एक, एकदम ओलिगोमेनोरिया जिसको कहते हैं हम। कभी इसके ऊपर हमने ध्यान दिया कि bad effects from falls, contusions और mechanical injuries of external parts, इसमें भी यूफ्रेशिया काम में आता है नहीं है ना। तो अभी इससे समझ लीजिए कि कितना इंपॉर्टेंट है पहले दो तीन लाइंस। आप बाकी जो भी पढ़ रहे हो डिस्चार्ज वगैरह वो बीच में आता है, पहले नहीं दिया जाता है, पहले यही दिया है यूफ्रेशिया में। एंड उसके बाद आप जाइए देखिए आर्निका में क्या दिया है, for the bad effects resulting from mechanical injuries even if received long years ago, even if received years ago. मतलब कोई भी मैकेनिकल इंजरीज जिसको इंसान को कभी मतलब बहुत पहले जो हुआ है उसका इफेक्ट्स अभी तक लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहना चाहिए, तो आर्निका दे सकते हैं। पहले लाइन से स्टार्ट होता है आर्निका।
उसके बाद आप हाइपेरिकम में देखिए, इंजरी रेमेडीज ये सब, mechanical injuries of spinal cord, bad effects of spinal concussion, pains after a fall on the coccyx. कोई मरीज ऐसा है कि बारिश के मौसम में पूरा सीढ़ियों में पानी भरा हुआ है, या नहीं तो ओल्ड एल्डरली पर्सन से जब सीढ़ी चढ़ने का कोशिश किया, उतरने का कोशिश किया, फिसल गया, नीचे बैठ गया पूरा चार पाँच सीढ़ियों के ऐसे नीचे, फिर दब बोल के गिर गया, जहाँ पे पेशेंट खुला बैठ गया ऐसा, उसके बाद उनको टेल बोन फ्रैक्चर हो गया मान लो, या टेल बोन में इंजरी हो गया, तो उसके बाद से पेशेंट को जब कॉक्सीजियल पेन या टेल बोन पेन स्टार्ट होता है तब आप आर हाइपेरिकम को सोच सकते हैं, क्योंकि इसमें दिया है after fall on the coccyx. और उसके बाद और क्या दिया है, mechanical injuries of spinal cord. Spinal cord में कोई भी अगर मैकेनिकल इंजरीज हुआ स्पाइनल कॉलम में, देन आप हाइपेरिकम सोच सकते हो। स्पाइनल कंकशन मतलब किसी के साथ मार लगा, ठीक है, वर्टिब्रल कॉलम के साथ, उसके बाद से मतलब पेशेंट को कोई तकलीफ आना स्टार्ट होता है, हाइपेरिकम सोच सकते हैं। तो ये सब पॉइंट्स ध्यान देना चाहिए एंड ये सब पॉइंट्स पहले फ्यू लाइंस में ही दिया जाता है दवाई के। तो एग्जाम्पल मैंने बता दिया आपको, राइट। तो आगे देखिए नेक्स्ट, इसके बाद जो पॉइंट में ध्यान देना है वो है look for the sphere of action and pathogenesis. कोई भी दवाई पढ़ते वक्त उसका स्फीयर ऑफ एक्शन कहाँ कहाँ कौन सा कौन सा बॉडी पार्ट्स में काम करता है और उसके बीमारी प्रोड्यूस करने का जेनेसिस मतलब वो सीक्वेंस क्या है, ये पढ़ना जर-, पढ़ना जरूरी है। जैसे एग्जाम्पल अगर बोलेंगे तो ब्रायोनिया में देखिए, excessive dryness of mucous membranes of the entire body, मतलब इंसान के अंदर जहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन्स है, जैसा माउथ हो गया, थ्रोट हो गया, रेक्टम हो गया, वेजिनल रीजन हो गया, यूरिथ्रा हो गया, okay, nasal, अपर नेजल ट्रैक्ट हो गया, ओके, नॉस्ट्रिल्स हो गए, ये सभी म्यूकस मेम्ब्रेन्स है, वो सब ड्राई होता है, ठीक है। एग्जाम्पल दिया है उसमें lips and tongue dry, parched, cracked, stool dry as if burnt, cough dry, hard, racking with scanty expectoration, urine dark and scanty, great thirst. तो मतलब आपके, अ, जीआईटी ट्रैक्ट में, अपर जीआईटी में पूरा ड्राइनेस है, जिसकी वजह से पानी मांगता है। और पानी मांगने का तरीका क्या है, इंसान के अंदर प्यास प्रोड्यूस करना। वो ड्राई है इसलिए उसको थर्स्ट आता है, वो होम्योस्टेटिक मैकेनिज्म है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है। कोई भी बॉडी पार्ट में पानी का कमी हो या बॉडी में वाटर बैलेंस कम हो जाता है तो हमको एक नेचुरल होम्योस्टेटिक मैकेनिज्म स्टार्ट होता है जिसको कहते हैं थर्स्ट मैकेनिज्म। आपके पोस्टीरियर पिट्यूटरी में, अ, जो है आपको, अ, एडीएच, एंटीडायरेटिक हार्मोन, ये साथ में हाइपोथैलेमस में थर्स्ट सेंटर दोनों एक्टिवेट होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, एंटीडायरेटिक हार्मोन की वजह से पेशाब में जो भी पानी जाता है उसको खींचा जाता है वापस बॉडी के अंदर, एंड प्यास थर्स्ट मैकेनिज्म की वजह से हम पानी बाहर से पीने लगता है, जिसकी वजह से ये दोनों आउटपुट को बंद करना और इनपुट को ज्यादा बढ़ना, उसकी वजह से बॉडी का बॉडी, बॉडी कंपार्टमेंट्स में पानी का क्वांटिटी इंक्रीज हो जाता है। तो ये आप फिजियोलॉजी के साथ पढ़िएगा कभी भी एलेन्स की नोट्स पढ़ते वक्त। तो ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन है इसलिए उसको थर्स्ट ज्यादा है, ठीक है। तो वो अनकॉमन पेक्यूलियर नहीं है, वो नॉर्मल है।
जैसा आप, आप, आप इसमें पढ़िए, किसमें, मेर्कसॉल में, excessive moistness of the mucous membrane together with thirst, ये अनकॉमन पेक्यूलर है, मतलब पूरा मॉइस्ट है फिर भी पानी ज्यादा मांगा जाता है पेशेंट को, वो अनकॉमन पेक्यूलर है किसमें, मेर्कसॉल में। इसमें वो नॉर्मल है एकदम, होम्योस्टेटिक मैकेनिज्म बॉडी में से स्टार्ट होता है, ठीक है, राइट। एंड दूसरा एग्जांपल आप देखिए एंटीमोनियम टार्टारिकम, जिसमें क्या दिया है pathogenesis, through the pneumogastric nerve it depresses the respiration and circulation. तो न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व के दबाव की वजह से रेस्पिरेशन और सर्कुलेशन को दबाव दिया जाता है, जिसकी वजह से की नोट सिम्टम प्रोड्यूस होता है, जहां पे when the patient coughs there appears to be a large collection of mucus in the bronchi, it seems as if much would be expectorated but nothing comes up. मतलब जब पेशेंट को पेशेंट खांसते हैं तभी लगता है कि फेफड़ों में ज्यादा बलगम जमा हुआ है, आपको लगता है कि पेशेंट खांसने के बाद पूरा बलगम बाहर आएगा उल्टी के जैसे, बट कुछ भी नहीं आता है बाहर, खाली आवाज सुनाई देता है, बट जो भी बलगम है वो अंदर जमा रहता है फेफड़ों में, ठीक है। ये क्यों अंदर जमा होता है? जनरली क्या होता है कि सिलियरी मूवमेंट की वजह से अंदर जो भी बलगम जमा हुआ है वो बाहर फेंका जाता है, ठीक है। बट इधर न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व के डिप्रेशन की वजह से सिलियरी मूवमेंट नहीं हो पा रहा है अंदर, एंड सिलियरी मूवमेंट नहीं होने से क्या होता है, बलगम अंदर ही जमा रहता है, बाहर नहीं आ पाता। मतलब मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन या मस्कुलर मूवमेंट की वजह से जो बलगम को बाहर फेंका जाता है वो नहीं हो पा रहा है पेशेंट को, इसलिए बलगम अंदर ही जमा रहता है। ब्रोंकिएक्टासिस, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ये कंडीशन में अगर देखेंगे तो सिनाइल ब्रोंकाइटिस जो कहते हैं हम, ओल्ड पेशेंट्स, जब वो मतलब खांसते हैं तभी ज्यादा लगता है कि अंदर कुछ मतलब बलगम जमा हुआ है बट बाहर नहीं आता है, तो एंटीएम टार्टारिकम आप सोच सकते हो ये कंडीशंस में, ठीक है। दस प्रोड्यूसिंग डेथ रैटल, एस्फिक्सिया नियोनेटोरम, ये सब दिया है इसमें। आप एंटीमोनियम टार्टारिकम पढ़ेंगे तो और बेहतर समझ सकते हैं उसके पैथोजेनेसिस कैसे होता है, स्फीयर ऑफ एक्शन कहाँ पे है, ठीक है। तो ब्रायोनिया का स्फीयर ऑफ एक्शन अभी कहाँ पे है? Upper respiratory tract, upper GIT, lower GIT as well as आपके अपर रेस्पिरेटरी इफेक्ट्स में ये सब स्फीयर ऑफ एक्शन है। एंड पैथोजेनेसिस ये है, सभी जगह पे ड्राइनेस होने की वजह से कॉन्स्टिपेशन होता है, सभी जगह पे ड्राइनेस, अपर अपर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में ड्राइनेस होने की वजह से उनको ज्यादा प्यास लगता है और पानी पीना लगता है, ठीक है। यूरिन डार्क एंड स्कैंटी, ये भी है कि पानी कम है एंड जिसकी वजह से एंटीडायरेटिक हार्मोन की वजह से पूरा पानी अंदर खींचा जाता है और पानी कम बाहर फेंकेंगे यूरिन में से तो क्या होगा, urine becomes dark and scanty. देखिए होम्योस्टेटिक मैकेनिज्म कैसे काम करता है। जनरली समर में ये होता है ना कि मान लो कोई इंसान ज्यादा अभी ये मौसम में समर में ज्यादा भागदौड़ हो रहा है बाहर, कोई पानी प्रॉपर नहीं पिया जाता है, जब पेशाब करते हो तो क्या होता है, पेशाब में कलर एकदम डार्क येलो आता है, साथ में जलन होता है। यही सेम टू सेम पेशेंट को होता है ब्रायोनिया में। क्यों? क्योंकि एंटीडायरेटिक हार्मोन की वजह से पानी जो बाहर जाता है फालतू अननेसेसरली वेस्ट पेशाब में से, उसको खींचा जाता है वापस, ताकि बॉडी का वाटर कंपार्टमेंट या फ्लूइड कंपार्टमेंट वापस रीस्टोर करे, और जिसके चलते उनका यूरिन डार्क एंड स्कैंटी होता है। आपको ऐसा पढ़ना चाहिए, जब भी जवा जब भी आप दवाई पढ़ेंगे साथ में फिजियोलॉजी का नॉलेज, पैथोलॉजी का नॉलेज उसमें डाल के फिर पढ़िए, कभी नहीं बोलेगा आप।
ठीक है, एक एग्जाम्पल हो गया ये, मतलब स्फीयर ऑफ एक्शन और पैथोजेनेसिस पढ़ना बहुत जरूरी है। ठीक है, तीसरा आप देखिए हेमामेलिस में, हेमामेलिस में ये दिया है कि it's adapted to venous haemorrhage from every orifice of the body, मतलब पैसिव हेमरेज है, एक्टिव नहीं है। आर्टेरियल ब्लीडिंग एक्टिव होता है, वीनस हेमरेज कभी भी पैसिव ही रहता है। ठीक है, कहाँ कहाँ से आता है, मतलब हेमरेजिक रेमेडी है हेमामेलिस, एंड कहाँ कहाँ से आता है हेमरेज, नोज से, नाक से आता है, फेफड़ों से आता है, बवल्स, ठीक है, मतलब इंटेस्टाइन से आता है, यूट्रस से आता है, ब्लैडर से आता है, सभी जगह से। वीनस कंजेशन पैसिव, मैंने कहा था, वीनस कंजेशन इज पैसिव, कहाँ कहाँ पे, स्किन, म्यूकस मेम्ब्रेन्स एंड साथ में phlebitis, inflammation of the veins, varicose veins, ulcers, varicose with stinging pricking pain, haemorrhoids, portal congestion हो गया जिसके चलते उनको हेमरॉइड्स बन गया, मतलब बवासीर बन गया। ओके, एंड इसमें मेन चीज क्या है कि जहां जहां पे वो वीनस कंजेशन रहता है या वीनस, अ, हेमरेज होता है, उस जगह पे स्टिंजिंग प्रिकिंग पेन, मतलब सुई टोचने का जैसा, या आपको, अ, मतलब ये जो कहता है पेशेंट प्रिकिंग पेन, मतलब, अ, क्या जैसे नीडल्स प्रिक करता है, मतलब सुई चुभता है जैसा दर्द अगर होता है चुभन जैसे, तो उसको हम कहते हैं कि प्रिकिंग स्टिंजिंग पेन, हेमामेलिस में जो दिया है। ठीक है, तो ये भी उनका स्फीयर ऑफ एक्शन, मतलब वीनस रेमेडी है। मेन एक्शन कौन सा सिस्टम में है, वीनस सिस्टम में है, पैसिव हेमरेज है and tendency to haemorrhage is very easy. ठीक है, राइट। एंड थर्ड क्या है कि कोई रेमेडी पढ़ने के वक्त look for the clinical findings और signs as observed by Allen. Allen ने ये पॉइंट बहुत जरूरी है, अभी जो भी आप पढ़ा था वो हेरिंग्स गाइडिंग सिम्टम्स में कहीं ना कहीं मिला जाता है, बट ये जो पॉइंट है वो एलन की खुद की मेहनत है। एलन ने उनके मतलब प्रैक्टिस में, जब अब यूएस आर्मी में प्रैक्टिस कर रहे थे या जब वो, वो मतलब दूसरे कई जगह पे आप प्रैक्टिस कर रहे थे, कॉलेज में, वो हेरिंग कॉलेज में प्रोफेसर थे ऑफ मेटेरिया मेडिका, तो उस समय में जो भी केसेस उन्होंने देखे थे वो केसेस में जो क्लिनिकल फाइंडिंग्स उनको मिला या जो साइंस मिला मरीजों में, उन्होंने नोट करना स्टार्ट किया। एंड बहुत ज्यादा दवाइयों में ये मिल सकता है। जैसे एग्जांपल आप अगर देखिए ना, एपिस्मेल में दिया है oedema bag like puffy swelling under the eyes, ठीक है, मतलब आंख के नीचे जहाँ पे लोअर आईलिड है उधर अगर लगता है कि पानी बैग लाइक, मतलब एक बैग जैसा अंदर पानी जमा रहता है, वो एपिस्मेल में दिया है। ब्रैकेट में क्या दिया है, ओवर द आईज कैलिकार्प, ठीक है, आंख के ऊपर अगर पानी जमा हुआ रहता है अपर आईलिड में, देन आप कैलिकार्प सोच सकते हो। ये पढ़ते वक्त आपको कैलिकार्प पढ़ना चाहिए कि एपिस्मेल से कैलिकार्प कैसे डिफरेंशिएट कर रहे हैं, यही मैंने पहले कह दिया आपको। दूसरा है कैलीबाइक्रोमिकम। कैलीबाइक्रोमिकम में ये दिया है oedematous bladder like appearance of the uvula, almost दोनों सिमिलर जैसे है, बट कैलीबाइक में और बड़ा है, बड़ा कौन सा है? आईलिड नहीं है, यूवुला अंदर जो इनर टंग कहते हैं ना, जो मिडल में centre of the part of the oral cavity में, ओरोफैरिंक्स में, उसको हम कहते हैं uvula, which is like a downward projection, है ना, सॉफ्ट पैलेट से, ठीक है। तो वो uvula looks as if oedematous like a bladder, मतलब उसमें लगता है कि इतना बड़ा सूज गया वो, और लगता है कि उसके अंदर पूरा एक वाटर बैग में पानी भरा हुआ जैसा दिखता है। तो that is also clinical finding, ठीक है। बहुत सूजन है but redness, inflammatory conditions, congestion नहीं है बट सूजन बहुत है, ठीक है। ये कैली बाइक में दिया है, ब्रैकेट में दिया है रस्टॉक्स। अब रस्टॉक्स भी कंपेयर करना चाहिए, क्यों ये दिया है ब्रैकेट। तीसरा कैलिकार्ब अगर देखेंगे तो कैलिकार्ब में दिया है bag like swelling between the upper eyebrows and the eyelids, मतलब आँख में ऊपर वाले पार्ट में आँख और आईब्रोज के बीच में जो आईलिड है, अपर आईलिड है, उसमें सूजन है पानी जैसे, ठीक है। लोअर आईलिड में अगर होगा तो एपिसमेल सोचना चाहिए, अपर आईलिड में आ रहा तो देन कैलिकार्ब। आप थोड़ा सा मन के दिमाग में रख के, दिमाग के पीछे ये दवाई को रख के, फिर आगे जब रेपर्टराइज करेंगे या केस को और एनालिसिस करना स्टार्ट करेंगे तभी देखना चाहिए कि ये दवाई का इंडिकेटेड है क्या नहीं। ऐसा नहीं कि ये दवाई हमको पहले मिल गया और उसी के लेकर आप सिम्टम्स पूछते जाओ, ये नहीं होता है, ठीक है। आखिरी में देखिए एंटीमोनियम क्रूडम में ये दिया है कि thick milky white coating of the tongue. Tongue diagnosis, जब आप डाउट में हो तो पेशेंट का टंग देके एग्जामिन कीजिएगा, दवाई का कुछ ना कुछ इंडिकेशन मिलेगा। तो पूरा अगर टंग कोटेड है milky white, then you can think about antimonium antimonium crudum, ठीक है। तो ये सब क्लिनिकल इंडिकेशन है या क्लिनिकल फाइंडिंग्स है। हेरिंग एलन ने उनके क्लिनिक में जो देखे थे, उनके एक्सपीरियंस में जो देखे थे वही, राइट। एंड ये पॉइंट मैंने बताया था ना आपको कि कोई भी दवाई पढ़ते वक्त ये देखिएगा कि कौन सा शब्द बार बार यूज किया जाता है वो दवाई के अंदर। उसका एग्जाम्पल मैंने तीन चार पकड़ के रखा आपके लिए। सबसे पहले है नक्सोमिका। नक्सोमिका में ये दिया है कि पढ़िएगा सीधा, मैं जहां पे अंडरलाइन किया है वो रिपीटिंग लाइंस है, ठीक है। Departures of thin irritable nervous disposition, anxiety with irritability and inclination to commit suicide but is afraid to die. तो आप देखिए दो बार रिपीट हुआ इरिटेबल इरिटेबल, ठीक है। एंड दूसरा ये भी बताऊं कि पेशेंट का इरिटेबल बाउल सिंड्रोम में ज्यादा नक्सोमिका इंडिकेटेड है, ये भी ठीक है, क्योंकि आईबीएस में जनरली ये रहता है कि पेशेंट को एक मतलब एब्डोमेन में हेवीनेस रहता है, साथ में diarrhoea alternative with constipation. Patient को लगता है कि पहले जो स्टूल पास होता है एकदम खड़क, उसके बाद repeated episodes of loose stools होता है, उसके बाद वापस कड़क बन जाता है। So that is what the meaning is constipation alternative with diarrhoea, ठीक है। तो ये सब आईबीएस का सिम्टम्स है, ज्यादा गैस ब्लोटिंग होना, फ्लैटुलेंस होना, ठीक है, ज्यादा बार बार डेघार आना, बार बार मतलब फ्लैटस पास करना, ये सब इंडिकेटेड है आईबीएस में। तो नक्सोमिका में से एग्जैक्टली वही दिया है, है ना। तो ये so we can think about nux vomica in irritable bowel syndrome. देखिए बीमारियों में भी इरिटेबल रिपीट होता है, देखिएगा, ठीक है। तो मतलब हम जो कहते हैं ना कि इंसान की जो सोच है वही वो बन जाता है, वही हो गया। नक्सोमिका माइंड में इरिटेबल है, इसीलिए बॉडी में भी अलग अलग पार्ट्स में इरिटेबिलिटी होके आखिरी में पेशेंट इरिटेबल बाउल सिंड्रोम का मरीज बन जाता है, तो आप देखिएगा कि कहाँ कहाँ पे इरिटेबल का वर्ड रिपीट हुआ है। तो एक एग्जांपल मैंने दिया कि नक्सोमिका है। एंड दूसरा आप कास्टिकम में पढ़ेंगे तो कास्टिकम में ये दो वर्ड्स रॉनेस एंड सोरनेस ये बार बार रिपीट होते जाता है। एग्जाम्पल मैंने बता दिया, देखिए रॉनेस और soreness of scalp, throat, respiratory tract, rectum, anus, urethra, vagina, uterus, ये सभी जगह पे रॉनेस साथ में सोरनेस है। रॉनेस का मतलब क्या है कि लगता है कि जख्म जैसा ओपन वुंड, उसको रॉनेस कहता है। सोरनेस का मतलब क्या है, अगर वो ओपन वुंड में अगर हम उंगली या छोटा सा कुछ ऑब्जेक्ट्स के साथ अगर एग्जामिन करने का कोशिश करेंगे तो कितना हमको <coughs> सेंसिटिवनेस या कितना दर्द होता है उसके जैसे। तो rawness and soreness of scalp, throat, respiratory tract, rectum, anus, urethra, vagina, uterus etcetera. Patient आके बोलेंगे कैसे दुखता है, अगर जनरली होम्योपैथी में पूछते हैं ना कि कोई पेशेंट अगर कंप्लेंट से आया जाएगा तो हम हमारे पास, तो मैं जनरली ये पूछता हूँ कि दर्द होता है डॉक्टर साहब, बहुत दर्द होता है, ठीक है, दर्द कैसा अनुभव होता है आपको या कैसा आप महसूस करते हैं बताइए। जख्म जख्म के जैसा दुखता है डॉक्टर साहब, तो इसको ट्रांसलेट कैसे करेंगे, how can you translate this into materia medica language. जख्म जैसा दुखता है, पेशेंट को कोई अल्सर है मान लो, या ना ये तो पेशेंट को कोई जगह पे, अ, माइग्रेन हेडेक हो रहा है, या ना ये तो कई जगह पे आप लोकलाइज्ड पेन्स है, आर्थराइटिक पेन्स है, तो पेशेंट अगर कह रहा है कि डॉक्टर साहब दर्द ऐसा इतना ज्यादा होता है कि लगता है कि जख्म जैसा दुखता है, तो how do you translate it in the English language. यही वर्ड है रॉनेस एंड सोरनेस, ठीक है। तो ये एक्चुअल इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है जख्म जैसा झुकने का एग्जैक्ट ट्रांसलेशन, रॉनेस एंड सोरनेस। ये देखिए कॉस्टिकम में अलग-अलग जगह पे ये दिया है। तो अकॉर्डिंग टू, uh, बोनिंगहॉसेन्स प्रिंसिपल है ना, अ-, अगर अलग-अलग जगहों पे एक ही जैसा मतलब सिम्टम दिख जाता है या पेन दिख जाता है, that can be taken as a grand general, ठीक है। तो कॉस्टिकम में rawness and soreness of the part is a grand generalisation, क्योंकि अलग-अलग पार्ट में सेम जैसा सेंसेशन है पेशेंट, ठीक है। लाइकवाइज आप देखिए cough with rawness and soreness in the chest, खांसी जब इंसान को उठता है या मरीज को उठता है तो मरीज बता देते हैं कि छाती में लगता है डॉक्टर साहब ऐसा जख्म जैसा दुखता है अंदर, that is called rawness and soreness in the chest. Hoarseness with rawness मतलब आवाज में बदलाव है, थोड़ा सा किचकिचाहट जैसा लग रहा है गले में, एंड साथ में लगता है कि जख्म जैसा कुछ अंदर बना रहता है, that is called hoarseness with rawness. And aphonia, बात करने में दिक्कत, आवाज ठीक से नहीं आ रहा है बाहर, इन द मॉर्निंग स्पेशली सुबह उठने के बाद। ये है कॉस्टिकम के, देख रहे हैं आप कौन सा वर्ड्स रिपीट होते जा रहे हैं, रिपीट इसलिए हो रहा है कि वो सबसे इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग जगहों पे ये बार-बार रिपीट होते जा रहे हैं। और एक एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ पल्सेटिला में। पल्सेटिला में देखिए ये दिया है सिम्टम्स एवर चेंजिंग, मतलब बदलते रहेगा, बदलते रहेगा, एक ही जैसा सिम्टम हर बार नहीं रहता है। No two chills, no two stools, no two attacks alike.
Very well one hour, very miserable the next, apparently contradictory. ठीक है, पल्सेटिला का मरीज कौन सा टाइम में कैसा दिया, मतलब बिहेव करता है पता नहीं चलता है। कभी सही रहेगा, अचानक से नेक्स्ट सेकेंड पेशेंट बीमार बन जाता है, उसके बाद वापस सही हो जाता है। तो कह नहीं सकता कि पेशेंट को क्या, क्योंकि pulsatilla is also hysterical remedy. ठीक है, आगे देखिए, diarrhoea only और usually at night, watery greenish yellow, very changeable. अब चेंजेस का वर्ड रिपीट होते जा रहा है कि नहीं, सिम्टम्स बदलते जाएगा। एंड डायरिया भी दिया है जनरली वो ग्रीनिश येलोइश कलर में दिखना चाहिए, या मतलब उसका कोई कैरेक्टरिस्टिक ऐसा है, बट जरूरत नहीं है कि ऐसा ही रहेगा, बदल भी सकता है, यही दिया है, वेरी चेंजेबल। ठीक है, जनरली डॉक्टर ऑफ सिग्नेचर में देखिए पल्सेटिला का प्लांट कैसे डिस्क्राइब करता है, एकदम लीन, पतली, दुबली, जिसमें कोई मतलब स्ट्रेंथ नहीं है, हवा ऐसा फोर्सफुली आ जाएगा तो वो प्लांट जिस डायरेक्शन से हवा आ रहा है, जिस दिशा से दवा, द, ज, ये हवा आ रहा है, उस दिशा के ऊपर वो झुक जाएगा, है ना। तो changeable mentality, weather cock remedy. ठीक है, तो ये सब चेंजेबिलिटी जो है वो है दवाई में, इसलिए ये सिम्टम बार बार रिपीट ये किया जाता है। तो इसके ऊपर ध्यान दीजिए जब एलन की नोट पढ़ते वक्त कौन सा वर्ड्स रिपीट हुआ है। ठीक है, एंड ये मैं पहले भी बताया आपको कि एक ड्रग पढ़ते वक्त आप ये मत फैसला कीजिएगा कि दवाई अगर अकोनाइट ले लिया, पूरा पढ़ लिया तो मतलब मैंने अकोनाइट कंप्लीट कर दिया एलन की नोट से, नहीं है। एकोनाइट में जहां जहां ब्रैकेट में जो भी दवाई दिया जाता है उसको भी पढ़ना चाहिए साथ साथ, एंड उससे एकोनाइट के साथ डिफ्रेंशिएट करना चाहिए। पॉइंट वन हो गया। लास्ट में रिलेशनशिप चैप्टर में दो जो भी दवाई दिया जाता है फॉलोड बाय एंटीडोट्स, इनिमिकल, है ना, केमिकल एनालॉग या वेजिटेबल एनालॉग, ये दिया जाए वो द, वो दवाई भी साथ में पढ़ना जरूरी है। ठीक है, उसके बाद कभी-कभी लगता है कि एक दवाई पढ़, पढ़ लिया, ये सब मैंने जो कह दिया वो पढ़ लिया तो दवाई खत्म हो गया, नहीं है, क्योंकि वो दवाई का कोई कोई सिम्टम्स कोई दूसरा दवाई में दिया जाता है। In a given drug learn the symptoms of its scattered in other drugs. Example मैंने दिया दो एग्जाम्पल, आप देखिए सेपिया जब पढ़ते वक्त अगर मैं किसी से पूछूंगा मेट्रीमेडिका वाइवा में कि सेपिया का हार्ट सिम्टम्स बताओ, कोई कह सकता है क्या? मैं फर्स्ट ईयर स्टूडेंट को ही पूछ रहा हूँ, मान लीजिए वाइवा में बेटा है, उनको मैं पूछ रहा हूँ, आरोमेट का हार्ट सिम्टम्स नहीं पूछ रहा हूँ मैं, डिजिटालिस का हार्ट सिम्टम नहीं पूछ रहा हूँ मैं, कैक्टस का हार्ट सिम्टम्स नहीं पूछ रहा हूँ मैं, उनको पूछ रहा हूँ कि सेपिया का हार्ट सिम्टम्स बताओ। ये एक क्वेश्चन से मैं उस स्टूडेंट को फेल कर सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं, अ, स्टूडेंट को बोलूँ कि ठीक है जाओ, आंसर नहीं पता है तो, अ, किताब रेफर करके आ जाओ वापस मेरे पास, उसके पास एलन्स की नोट्स है, वो पलट के देखेंगे सेपिया में पूरा, अ, टॉप टू बॉटम पढ़ेंगे, कहीं भी उनको हार्ट सिम्टम नहीं मिलेगा।
तो मैं पाँच मिनट के बाद दस मिनट के बाद वापस वो स्टूडेंट को बुला रहा हूँ कि क्या पढ़ लिया बताओ अभी सेपिया का हार्ट सिम्टम्स क्या है। नहीं बाल बोल पाएगा क्योंकि कहीं भी नहीं दिया है सेपिया के अंदर। वो की नोट लेकर मेरे पास आएगा, सर कहीं भी नहीं दिया है, मैं कैसे जवाब दूं? मैं क्या करूंगा, वही स्टूडेंट का एलन्स की नोट्स लेकर उनको आर एम पलट के दूंगा, उसमें दिया है कि sensation as if the heart stood still as though it ceased to beat and then suddenly gave one hard thump. Bracket में क्या दिया, सेपिया दिया है। तो सेपिया का हार्ट सिम्टम हमको कहाँ मिलेगा, आरम मेटालिकम में दिया है। तो देखिए ये है ब्यूटी मेटेरिया मेडिका की। एक ड्रग का पूरा सिम्टोमेटोलॉजी एक दवाई के अंदर नहीं दिया जाता है, वो दूसरा कई दवाइयों में लिखा जाता है जिसको आप दवाई के साथ जोड़ना जरूरी है। तो सेपिया का हार्ट सिम्टम्स हमको सेपिया में नहीं मिलेगा, उल्टा कहाँ पे मिलेगा, आरम मेटालिकम में मिलेगा। ये आपने ध्यान नहीं दिया होगा, अभी ध्यान दीजिएगा। इसमें लिखा है कि sensation as if the heart stood still as though it ceased to beat and then suddenly gave one hard thump, और ब्रैकेट में क्या दिया है, सेपिया दिया है। तो सेपिया का heart symptoms almost matching to aurum metallicum कहीं ना कहीं तो है। और बाद में आप पढ़िएगा बाकी मेटेरिया मेडिका में अलग कीजिएगा कि सेपिया का हार्ट सिम्टम्स आरम मेटालिकम से कैसे अलग होता है, क्योंकि ब्रैकेट में सेपिया दिया है इसमें, राइट। एंड उसके बाद और एक एग्जाम्पल कोनियम कोनियम मैकुलेटम। कोनियम में पढ़ेंगे तो कोनियम में आई कंप्लेंट्स में कोनियम में कई स्ट्राई का वर्ड मेंशन कहीं नहीं, कहीं भी नहीं किया जाए, बट कोनियम का आई सिम्टम्स स्ट्राई के रिलेटेड आपको स्टैफिसेग्रे में मिलेगा। स्टैफिसेग्रे में दिया है styes chalaza on eyelids और on upper eyelids one after the other leaving hard nodosities in their wake. Bracket में दिया है कोनियम ऑन थूजा। देखिए कोनियम में ज्यादातर क्या दिया है, मेमोरी रिलेटेड सिम्टम्स, मेमोरी का सिम्टम्स दिया है, वर्टिगो का सिम्टम्स दिया है, तो ज्यादातर यही रिपीट होते जा रहा है। एंड अगर आप मरीज को देख रहे हो जिसमें कोनियम का इंडिकेशन है, साथ में उनको स्टाई भी है, आपको मन में शक आएगा कि स्टाई के लिए मैं दूसरा कोई दवाई दूं क्या, जरूरत नहीं है। आप अगर देखेंगे तो स्टैफिसेग्रे में ये दिया है कोनियम में भी एक कैपेसिटी है स्टाई प्रोड्यूस करने का आईलिड्स में, अपर आईलिड्स में स्पेशली, एक के बाद एक, और वो जब ठीक हो जाएगा साथ में एक हार्ड नोडोसाइटिस गिल्टी जैसा कुछ छोड़ के जाएगा, एकदम जो कड़क है, ठीक है। ये कोनियम के सिम्टम्स है, ब्रैकेट में आप कोनियम दिया है देखिए। तो इसीलिए कोई भी दवाई पढ़ते वक्त उसके जो भी रिलेटेड सिम्टम्स कोई दूसरा दवाई में दिया जाएगा क्या, ये देख लीजिए, और अगर दिया है तो वो सिम्टम को लेकर जिस दवाई मेन के अंदर आना चाहिए उसमें जोड़ लीजिएगा, ठीक है। एंड हर दवाई में पढ़ते वक्त देखिए कोई कॉन्स्टिट्यूशन एलन ने डिस्क्राइब किया कि नहीं। एग्जाम्पल आप लाइकोपोडियम पढ़ेंगे तो उसमें दिया है कि फॉर पर्सन्स इंटेलेक्चुअली कीन, ये सबको पता है, intellectually keen, physically weak, upper part of the body emaciated, lower part of the body semi-dropsical, predisposed to lung and hepatic affections, especially the extremes of life, children and old people. ये कॉन्स्टिट्यूशन है लाइकोपोडियम के जो एलन में दिया जाता है। नक्स वोमिका पढ़ते वक्त ये दिया है adapted to lean, thin, irritable, careful, zealous persons with dark hair and bilious or sanguine temperament, disposed to be quarrelsome, spiteful, malicious, nervous and melancholic. शब्द बहुत छोटा है बट उसका मीनिंग बहुत वास्ट है।
ठीक है। एंड पल्सेटिला में ये दिया है adapted to persons of indecisive, इसमें भी चेंजेबिलिटी है। देखिए इनडेसिसिव मतलब कोई फैसला नहीं कर सकता है वो, मतलब कोई आखिरी फैसला नहीं कर सकते पेशेंट, इनडेसिसिव है। Slow, phlegmatic temperament, sandy hair, blue eyes, pale face, easily moved to laughter or tears, affectionate, mild, gentle, timid, yielding disposition, the woman's remedy, क्योंकि औरतों में ये सभी कैरेक्टरिस्टिक्स मिला जाता है। ठीक है, राइट। नेक्स्ट ओपीएम, ओपीएम में दिया है specially adapted to children and old people, disease of the first and second childhood, persons with light hair, lax muscles and want of bodily irritability, OPM में दिया है कॉन्स्टिट्यूशन में, राइट। लाइकवाइज कोई भी दवाई पढ़ते तो उसका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना जरूरी है और याद रखना भी जरूरी है। Then in a given drug learn the relationship given by doctor H C Allen. कोई भी दवाई पढ़ते वक्त उसमें रिलेशनशिप में क्या-क्या दवाई दिया है ये बहुत जरूरी है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी जरूरी है, प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू सही है, क्योंकि आप कोई दवाई दिया होगा कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन पेशेंट को, वो दवाई आप लगता है कि वो दवाई पेशेंट को पूरा कंप्लेंट्स क्लियर ही करेगा, मतलब नॉर्मल मतलब क्यूर करेगा, बट नहीं हो सकता, कभी-कभी जाके बीच में हटक जाता है, दवाई काम करना मतलब हेजिटेट करता है, रेसिस्ट करता है। तो क्या करना चाहिए, नेक्स्ट दवा सेकंड प्रिस्क्रिप्शन ढूंढना चाहिए। सेकंड प्रिस्क्रिप्शन में बहुत ज्यादा हेल्प आपको एलन्स की से मिलेगा। जब जो दवाई आपने दिया है उसका मेटेरिया मेडिका उठा के पढ़ेंगे तो रिलेशनशिप में कभी-कभी दिया जाता है, ये दवाई देने के बाद अगर कहीं जाके आप हटक जा रहे हो ये बीमारी से, तो ये दवाई दिया जाएगा तो उसको क्लियर करेगा। ये भी एलन की, एलन की जो मतलब क्लिनिकल, ये है मतलब एक्सपीरियंस है उससे बनाया जाता है, एंड साथ में हेरिंग का भी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हायोसियामस पढ़ते वक्त दिया कि phosphorus often cures lasciviousness and hyoscyamus fails. ये पॉइंट देखिए, फास्फोरस का कॉन्स्टिट्यूशन कोई बता सकता है कि मेंटल कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, मेंटल मानसिकता क्या है फास्फोरस की? फास्फोरस की मेंटल कैरेक्टर क्या है? एक्सट्रोवर्टेड है, सब लोग को जुलना मिलना पसंद करता है, मतलब फास्फोरस का डिजर्ट भी मैग्नेटाइज्ड है, मतलब सबके नजर इनके ऊपर गिरना चाहिए, फ्लैम्बोयंट है, मतलब अट्रैक्टिव ड्रेस में वो मतलब कभी भी ड्रेसिंग करता है, लोग को मदद करना पसंद करता है, थंडरस्टॉर्म अग्रेवेशन है, रेनी वेदर अग्रेवेशन है, ठीक है, मन से बहुत अच्छा इंसान है फास्फोरस, मतलब दिलदार आदमी है, सब लोग को मदद करना चाहते हैं, ये सब फास्फोरस में पढ़ा जाता है ना। फास्फोरस में कह दिया है लैसिवियसनेस के बारे में, अभी सोच भी नहीं सकता कि फास्फोरस लैसिवियस हो सकता है क्या। एंड पूरा मेटेरिया मेडिका में पढ़िएगा सबसे ज्यादा लैसिवियस रेमेडी कौन सा है? हायोसियामस है, क्योंकि उसमें लैसिवियस मेनिया है। मेनिया की इतना ज्यादा है कि मरीज जो है वो कपड़ा फाड़ के नंगा आने का कोशिश करता है, डॉक्टर के सामने हो या रिलेटिव के सामने हो। जनरली ये होता है कि साइकोटिक एपिसोड्स में, मतलब स्किज़ोफ्रेनिया ऐसा कंडीशन है, बाइपोलर डिसऑर्डर वगैरह कोई कंप्लेंट्स अगर आया जाएगा जो साइकोटिक डिसऑर्डर्स में कैरेक्टरिस्टिक किया जाता है, उन टाइम में पेशेंट ये सब करना चाहता है।
मतलब नंगा रहना चाहते हैं, सब लोग के ऊपर उनका बॉडी दिखाना चाहते हैं, डिजायर टू बी नेकेड, है ना। मतलब it can go extreme even to what to से, मतलब सेल्फ स्टिमुलेशन, जिसको निम्फोमेनिया कहते हैं, वो desire to expose the parts, genitals in the private, in the public, ये सब दिया है आपके की नोट्स में या अलग मटेरिया मेडिकास में। तो हायोसियमस से ज्यादा कोई लसिवियस ड्रग हो ही नहीं सकता, जैसा आप समझ रहे हो, बट उससे ज्यादा लसिवियस रेमेडी कौन सा है? फास्फोरस है। क्योंकि क्या दिया है देखिए, when hyoscyamus fails to cure lasciviousness, phosphorus cures. तो कौन ज्यादा हायर ग्रेड में है अभी, हायोसियमस है कि फास्फोरस है? फास्फोरस है ऑफ कोर्स, क्योंकि जो लसिवियसनेस हायोसियमस से नहीं ठीक हो सकता वो कौन सा दवाई ठीक कर सकता है? फास्फोरस दिए कर सकते हैं। ये देखिए कितना ज्ञानी था एलन ने ये ढूँढने के लिए। आप कभी सोच भी नहीं सकता कि ये ऐसा होता है क्या, बट हुआ, हायोसियमस में दिया है ये पॉइंट। दूसरा आप देखिए सिना में पढ़ के देखिए, in Cina in pertussis after Drosera has relieved the severe symptoms, ये कभी सोच भी नहीं सकता आप। कोई पेशेंट आ गया, पेटो वूपिंग कॉफ से पेशेंट आया, सबसे माइंड में आपको कोई तीन या चार दवाई आ जाएगा बिल्कुल। एक तो ड्रोसेरा आएगा बिल्कुल, उसके बाद स्पॉन्जिया हो सकता है, स्ट्रिक्टा पल्मेरिया हो सकता है, ऐसा बहुत छोटा मोटा मेडिसिन जो है, क्रॉकस, ये मेडिसिन है, क्रॉकस सटाइवस हो सकता है, कोरालियम रूब्रम हो सकता है ऑफकोर्स, ठीक है, कॉकस कैक्टाई हो सकता है, ये सब पेटोसिस इंडिकेटेड मेडिसिन है, ठीक है। और पेशेंट का सिम्टोमेटोलॉजी आपको ड्रोसेरा सूट हुआ टोटलिटी में, आपने ड्रोसेरा दे दिया पेशेंट को, आपको लगता है कि पूरा वूपिंग कॉफ ठीक हो जाएगा पेशेंट को, बट नहीं हुआ, तो नेक्स्ट मेडिसिन क्या देना है आप सोच भी नहीं सकता, सीना दिया जाता है। जो वूपिंग कॉफ ड्रोसेरा से नहीं ठीक हो सकता वो सीना क्लियर करेगा, आप कभी सोच भी नहीं सकते सीना हो सकता है क्या ये। वो अगेन देखिए कितना ज्ञानी था एलन ने कि ड्रोसेरा के वूपिंग कॉफ क्यूर करने के लिए सीना के पास ताकत है। कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन जो कहते हैं ना, यही होता है। और देखिए और एक पॉइंट मैंने बता रहा हूँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट्स सोरेनम में दिया है कि after arnica and traumatic affections of ovaries, after lactic acid and vomiting of pregnancy, दो कंडीशन में सोरेनम इंडिकेटेड है। ट्रॉमेटिक अफेक्शंस ऑफ ओवरीज, मान लो कि ओवरियन रीजन में कोई मार लग गया, कोई लड़की समझ लो कि ऑटो में जा रहे हो, गिर गए ऑटो से, कोई पत्थर था वो आपको आ, मतलब इलियाक रीजन में या लंबा रीजन में वो बड़ा सा पत्थर के ऊपर गिर गया, जिसकी वजह से ओवराइटिस या ओवर में, ओवरी में राइट या लेफ्ट साइड ऑफ ओवरी में ट्रॉमा मतलब, मतलब मार लग गया मान लो, इसको ठीक करने के लिए कोई दवा नहीं है एलोपैथी में। और जनरली आप जब आएँगे पेशेंट आपको सिम्टम बताएँगे कि ये ऐसा हो गया डॉक्टर साहब, मैं गिर गया पत्थर के ऊपर और जिसकी वजह से मेरा ओवरी मतलब उसमें मार लग गया, और डॉक्टर बता रहे हो कि ये ओवरी कभी ठीक ही नहीं हो सकता, इसको हटाना पड़ेगा, तो आप क्या पहले क्या देंगे, पहले झटके से ऑलरेडी मैंने पढ़ाया आपको, traumatic affections even if received long years ago to prevent the bad effects of, क्या दिया जाता है आर्निका। अब आर्निका दिया है मरीजों को, आप आप आप, आप इंतजार कर रहे हो कि आर्निका ये पूरा ओवरी को ठीक ही करेगा, बट नहीं हुआ है ठीक, क्या दवाई देंगे?
देखिए सोरेनम दिया जाता है, कीनोट में दिया है। Similarly vomiting of pregnancy, hyperemesis gravidarum, vomit pregnancy में एक्सेसिव वॉमिटिंग है, सिम्फोरिकार्पस रेसिमोसा देके कोशिश किया, इपिकॉक देके कोशिश किया, लैक्टिक एसिड देके कोशिश किया, फिर भी वॉमिटिंग ऑफ प्रेगनेंसी बंद ही नहीं हो रहा है, तो क्या देंगे? सोरेनम दे सकता है। After lactic acid in vomiting of pregnancy, lactic acid indicated है मरीज में, लैक्टिक एसिड देने का कोशिश किया, प्रयास किया, लैक्टिक एसिड नहीं ठीक कर पा रहा वॉमिटिंग ऑफ प्रेगनेंसी, तो क्या दवाई दिया जाता है? सोरेनम। कितना आपको देखिए ये सब गोल्ड नगेट्स है जो इधर उधर इधर उधर मिला जाता है, इसको कलेक्ट करके आपको ट्रेजर बनाना आपके पास है। मैंने कुछ ना कुछ ट्रेजर बनाने का कोशिश तो किया है और तरीका भी बता दिया, बाकी आप जाके समुद्र में खुदिए, ढूंढिए कहाँ कहाँ पे गोल्ड नगेट्स पड़ा है, उसको लेकर आप ट्रेजर चेस्ट बना दीजिए, ठीक है, राइट। सिमिलरली रूटा में देखिए, after arnica it hastens the curative process of the joints after symphytum in injuries of the bones. तो रूटा दो जगह पे दे सकता है, अगर कई हड्डियां में कुछ इंजरी हो गया तो सबसे पहले माइंड में आना चाहिए सिम्फाइटम, कल्केरिया फॉस। और सिम्फाइटम देने के बावजूद भी अगर बोन्स में जो इंजरी हुआ, फ्रैक्चर्स ठीक नहीं हो रहा है, तो रूटा दे सकते हैं। सिमिलरली जॉइंट्स में कोई आ, मतलब कंप्लेंट्स हो गया, ठीक है, आपने आर्निका दिया है, आर्निका ठीक करने का प्रयास कर रहे हैं बट आर्निका से नहीं हो पा रहा है, तो क्या दे सकते हैं? रूटा दे सकते हो। तो रूटा हड्डियों में एज वेल एज जॉइंट्स में, जोड़ों में दे सकता है कि प्रॉपर इंडिकेटेड मेडिसिन जब अगर आर्निका जैसे या सिम्फाइटम जैसे ठीक नहीं कर पा रहे तो। Sabadilla follows Bryonia and Ranunculus bulbosus well in pleurisy and has cured after aconite and Bryonia failed. ठीक है, प्लूरेसी मतलब प्लूरल प्लूरल एफ्यूजन, प्लूरल स्पेस में पानी जमा होना, इस कंडीशन को ब्रायोनिया और रनक्लस बल्बोसस सोच सकता है जहां पे अकोनाइट और ब्रायोनिया फेल हुआ उस कंडीशंस में। मतलब सबडिला में ये दिया है, सबडिला ठीक कर सकता है। पहले मतलब क्या कह दिया कि प्लूरेसी हो गया, आपने सिम्टम्स ले ले लिया पिक्चर, अकोनाइट या ब्रायोनिया इंडिकेट हो रहा है, आप अकोनाइट या ब्रायोनिया देकर कोशिश किया बट प्लूरेसी नहीं ठीक हो रहा है, वापस आप केस टेकिंग करने का कोशिश किया है, रनक्लस बल्बोसस इंडिकेटेड आ रहा है क्योंकि ब्रायोनिया और रनक्लस बल्बोसस ऑलमोस्ट सिमिलर जैसा एक्शन है, एंड रनक्लस बल्बोसस देने का कोशिश किया, नहीं हो रहा है ठीक, फिर आप आखिरी में ब्रह्मास्त्र जो है वो सबडिल्ला है, जो प्लूरेसी को aconite bryonia and Ranunculus bulbosus ठीक नहीं कर सकता है, उस कंडीशन को सबडिला क्लियर कर सकता है। ये दिया है एलेंस में। और एब्रोटनम में पढ़िए, after hepar sulphur in furuncle, furuncle क्या होता है? मल्टीपल बॉइल्स जैसा, फुंसी जैसा जहाँ पे बॉडी में आते रहते हैं, गमोरी जैसा आप कह दिए, ठीक है, जहाँ पे अकोनाइट और ब्रायोनिया मतलब इंडिकेटेड, मतलब आफ्टर हेपार इन फरंकल मतलब मल्टीपल पस्ट्यूल्स आते रहते हैं बॉडी में, जहाँ पे आपने हेपार इंडिकेटेड था, हेपार सल्फर देकर कोशिश किया था, नहीं हो रहे ठीक, देन एब्रोटेनम क्लियर करेगा वो पर्टिकुलर पस्ट्यूल्स से को।
ठीक है, दूसरा क्या है कि after aconite and bryonia and pleurisy, pleurisy effusions में जैसे अकोनाइट एंड ब्रायोनिया फेल हुआ जहां पे, ठीक है, उसमें आप एब्रोटेनम और सबडिला दोनों सोच सकते हैं क्योंकि वो भी इंडिकेटेड है। When a pressing sensation remains in the affected part impeding respiration, जहां पे प्लूरेसी हुआ, जिस लंग में प्लूरेसी हुआ उस जगह पे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ अंदर से लगता है, कुछ मतलब चुभन जैसे या नहीं तो लग रहा है कुछ अंदर से किसी को फंसा रहा है ऐसे, तो उस कंडीशन अगर रह जाएगा जहां पे, अ, प्लूरेसी हुआ उस कंडीशन में एब्रोटेनम दे सकते हैं आफ्टर अकोनाइट एंड ब्रायोनिया फेल्स। ठीक है, तो अगर अकोनाइट और ब्रायोनिया लेकर फेल हुआ तो सबडिल्ला और ब्रा-, एब्रोटेनम दोनों सोच लीजिए। एब्रोटेनम जब क्लियर होगा, जब जहां पे प्लूरेसी हुआ उस जगह पे एक प्रेसिंग सेंसेशन रह जाता है उस समय। ठीक है, तो एक, अ, रिलेशनशिप चैप्टर में ये पढ़ना बहुत जरूरी है। लाइकवाइज ये देखिए Kali brom after curative, after Eugenia jambos in acne, जहां पे पिंपल्स आते जाता है, आप यूजीनिया जैम्बोस लेकर कोशिश किया है ठीक नहीं हो रहा है, देन कैलीब्रोम दे सकते हैं। ठीक है, Kali carb will bring on the menses when natrum mur though apparently indicated fails, ये हैनेमन ने बताया जो इन्होंने इंक्लूड किया एलन स्कीम में। ठीक है, अमिनोरिया है, सेकेंडरी अमिनोरिया है या प्राइमरी अमिनोरिया है, जहां पे कॉन्स्टिट्यूशन पूरा नाट्रम म्यूर इंडिकेट हो रहा है, नाट्रम म्यूर देके कोशिश किया है, मोस्टली कंडीशंस में मेंसेस ले आ जाते हैं natrum mur, but by chance अगर फेल हुआ देन कैलिकार्ब सोच सकते हो एंड कैलिकार्ब मेंसेस को ले आएगा। ठीक है, तो ये दिया है, ये हैनेमन ने बताया। Millefolium after aconite and arnica and haemorrhages, ठीक है, हेमरेजिक कॉन्स्टिट्यूशन है, एकोनाइट एंड आर्निका लेकर कोशिश किया है, उसके बावजूद भी हेमरेज नहीं बंद हो रहा है या हेमरेजिक टेंडेंसी नहीं बंद हो रहा है, तो मिलीफोलियम सोच सकते हैं आप। Sanguinaria after belladonna fails in scarlatina, scarlet fever आ गया, मतलब स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन जो कहते हैं हम जनरली अभी इस मॉडर्न टर्मिनोलॉजी में, तो उसमें जनरली स्पीकिंग बेलेडोना इंडिकेटेड है। हैनीमन के टाइम में belladonna was given as a genus epidemicus, उसमें अगर बेलेडोना फेल हुआ तो you can think about sanguinaria. ठीक है, राइट। क्लिनिकल टिप्स एलन ने कई जगह पे दिया है मेडिसिन के अंदर, उसको देखना बहुत जरूरी है। जैसे कलकेरिया कार्ब में अगर देखेंगे तो in children it may be often repeated, in aged people should not be repeated, especially in the first dose is benefited, it will usually do harm. ये, ये थोड़ा स्केप्टिकल है, ये आप देख लीजिए आपके खुद के प्रैक्टिस में। मतलब बच्चों को कैल्केरिया कार्ब अगर इंडिकेट किया जाता है उसको रिपीट कर सकता है, बट बुजुर्ग इन लोगों को कैल्केरिया कार्ब अगर इंडिकेट हुआ है ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल, उनको फर्स्ट डोज देकर देखिए, फर्स्ट डोज अगर कामयाबी है तो रिपीट मत कीजिएगा, रिपीट किया जाता है उसको नुकसान पहुंच जाता है। ये दिया है एलन ने उनका क्लिनिकल टिप्स में। लाइकोपोडियम में ये दिया है, it is rarely advisable to begin the treatment of a chronic disease with lycopodium unless clearly indicated. It is better to give first another antipsoric. Lycopodium एक, अ, ट्राई मायास्मेटिक मेडिसिन है, ठीक है, उसमें तीनों मायाजम्स है, सोरो, सिफिलो, साइकोटिक, बट लाइकोपोडियम ज्यादातर एंटीसोरिक में माना जाता है, मेन एंटीसोरिक्स में। तो कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट लाइकोपोडियम से शुरुआत मत कीजिएगा अनलेस आप क्लियर कट पता है कि लाइकोपोडियम ही कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर डाउटफुल रहेगा तो लाइकोपोडियम मत दीजिए, दूसरा कोई दवा लेकर स्टार्ट कीजिएगा, ये दिया है। ठीक है, magnesium phos sometimes act best when given in hot water, तो मैग्नीशियम फॉस गर्म पानी के साथ अगर दिया जाएगा तो ज्यादा कामयाबी करेगा। Nux vomica should not be given in retiring time. What is better several hours before going to bed. It acts best during repose of mind and body. मतलब माइंड और बॉडी जब शांत रहेगा तब ये दवाई दिया जाता है। ठीक है, should be given on retiring, मतलब जब इंसान सोए जाता है शाम में रात में तभी दवाई देना चाहिए। Pulsatilla patients anemic chlorotic who have taken much iron, quinine and tonics even years before. जो पेशेंट अनीमिक है कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको ज्यादा आयरन टॉनिक्स वगैरह दिया जाता है हीमोग्लोबिन बढ़ने के लिए, उन मरीजों को पल्सेटिला इंडिकेटेड है। Pyrogen in septic fevers, especially puerperal. Uh, pyrogen has demonstrated great valuable great value as a homeopathic dynamic antiseptic. तो होम्योपैथिक एंटीसेप्टिक पायरोजन है, जहाँ पे प्यूरपेरल फीवर आ जाता है उसमें पायरोजन एक्ट्स एज प्रोफाइलैक्टिक मेडिसिन। ठीक है, आयोडम में दिया है, better given after full moon और when the moon is waning, लिपे दिया है। Should be given during lying in period except in high potencies, Hering ने बोला है। Lac caninum it acts best in single dose. Medorrhinum में the burning feet of sulfur and the restless fidgety legs of the zincum are both found at the same time. मतलब सल्फर जैसा बर्निंग फीट जहाँ पे जलन रहता है या लहर मारता है, साथ में रेस्टलेस फिजिटी लेग्स मतलब पैरों में ऐसा कंपन जैसा झंझनाहट, झंझनाहट नहीं कह सकता, मतलब फिजिटी मतलब रेस्टलेस लेग्स, ये सब जब रहता है दोनों एक ही मरीज में, उसको मेडोरिनम दिया जाता है। ठीक है, मेजेरियम में epidemics occurring in January and February often call for Mezereum. महामारी जो होता है जनवरी फरवरी समर टाइम्स में, मतलब वेक ऑफ समर में, तो उस समय में मेजेरियम सोच सकते हो आप। Natrum mur cannot be often repeated in chronic cases without an intercurrent called for by the symptoms. Should never be given during fever paroxysm. जब फीवर तेजी में रहता है तब नाट्रम म्यूर नहीं दिया जाना चाहिए। एंड क्रॉनिक केसेस में इंटरकरेंट रेमेडी के बाद ही एकोनाइट रिपीट कर सकते हैं, सीधा नहीं। ये सब दिया है। एंड ये एलन्स की नोट्स इन प्रैक्टिस, ये थोड़ा बहुत मैंने केसेस मैंने कोट किया है जहाँ पे एलन्स की नोट्स के थ्रू प्रैक्टिस कैसे कर सकता है। एक केस मैं बताता हूँ खाली ये वाला, उसके बाद we can conclude the session. A case of pyrexia of unknown origin, मतलब फीवर है जिसके कारण नहीं पता है पेशेंट को। ऐसा एक मरीज आया था, एंटीबायोटिक्स को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, फीवर पैरोक्सिज्म नोटिस किया है कि खाली रात में सोते वक्त आ जाता है, बेलेडोना फास्फोरस वगैरह दिया है बट कोई फायदा नहीं हुआ। तो मरीज को जब एलन्स की नोट्स पढ़ रहे थे तभी पता चला कि सैम्बुकस नाइग्रा में ये दिया है कि सैम्बुकस नाइग्रा में दिया है कि fever dry heat while he sleeps on falling asleep, मतलब फीवर होता है कहाँ, जब कब होता है, रात में जब इंसान सोया जाता है तभी होता है। एंड इनको सैम्बुकस नाइग्रा दिया है एंड फीवर क्लियर हो गया। जो बेलेडोना फास्फोरस जैसे दवाई से नहीं ठीक हुआ था फीवर, वो सैम्बुकस नाइग्रा से ठीक हुआ। यही है क्या एलन्स की नोट्स की ब्यूटी जो प्रैक्टिस में। तो ऐसा तीन चार केसेस है, लगता है मुझे वक्त नहीं है अभी, तो what to do, shall I stop? मतलब मैं स्क्रीन शेयरिंग करूं, बंद करूं?
Uh, I think uh, now it is seven seven fifty eight. So you have better to stop.
हाँ, we can stop sir.
You have आपको बालाचंद्रन जी अभी इसमें कितने स्लाइड्स हैं आपके बाकी?
Okay sir, sir दो तीन होगा, खाली केसेस है, जो मेन टॉपिक है वो मैंने कंप्लीट कर दिया।
तो ऐसा करेंगे हम लोग, आप जो नेक्स्ट सेशन में इसको केसेस के साथ में प्रेजेंट कर दीजिएगा, सेकेंड पार्ट में दे दूंगा इसका यहाँ।
हाँ, बट उतना उतना बड़ा लेक्चर नहीं हो पाएगा ना सर, क्योंकि केसेस बहुत कम है, तीन चार पांच केसेस है, ज़्यादा उतना नहीं है।
अच्छा, तो फिर कैसे होगा?
तो
अभी तो हम लोग बढ़ नहीं सकते हैं, केवल दो मिनट बचा।
हाँ सही बात है, सही बात है ना, कोई बात नहीं, मैंने खाली के एग्जाम्पल मिसाल बता दिया कि प्रैक्टिस में कैसे काम में आता है बस।
हाँ, खाली एग्जाम्पल दे करके दो, एक दो मिनट में खत्म कर दीजिए।
हाँ राइट राइट। तो ओके, तो और एक केस है जहाँ पे एक strong man was lying almost bare bodied on the cool floor shouting on the fire. एक अच्छा अच्छा खा, खासा इंसान था जो नीचे जमीन में ऐसा ये कर कर लेट कर बता रहा था कि पूरा बॉडी में जलन हो रहा है ऐसे, ठीक है, एंड मतलब मटका से ठंडा पानी लेकर उसके ऊपर गिरने के लिए बोल रहा था, ठीक है, और नहीं तो वो धमकी दे रहे थे कि आप अगर मेरे ऊपर पानी नहीं मारा तो फिर मैं कुआं में, मतलब जहाँ बावड़ी कहते हैं मराठी में, वेल वेल के अंदर में घुस जाऊंगा क्योंकि उतना जलन हो रहा है बॉडी में। तो उन मरीज को सिकल कॉर दिया है, ठीक है, on the basis of what? Burning in all parts of the body as if sparks of fire were falling on the patient, ameliorated by uncovering the affected part or getting cold. ये कोपिकर के clinical experience of 70 years in homeopathy किताब है, वो किताब आप अगर पढ़ेंगे तो उसमें स्नैपशॉट प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है। डॉक्टर कोपिकर के अंकल जी जो है वो कैसे कैसे केस को ट्रीट किया है, ये सब एग्जाम्पल्स दिया जाता है। उसमें से एक एग्जाम्पल मैंने लिया था आपको समझने के लिए। तो वी कैन स्टॉप सर कि हो गया ऑलमोस्ट दो केस मैंने कंप्लीट कर दिया। तो इससे आगे मैंने रेफरेंस बुक भी बता दिया कहाँ से मैंने लिया था, doctor Koppikar clinical experience of 70 years in homeopathy, वो आप पढ़ेंगे तो इसे आप भी काफी बेहतर एग्जाम्पल्स आप आ, मतलब ले सकते हो। चैप्टर का नाम है माय फर्स्ट गुरु, एक चैप्टर का नाम है कोपिकर के, उसमें कोपिकर बताया था कि उनके अंकल जी से उन्होंने क्या क्या सीखना पड़ा। उसमें बहुत ज्यादा केसेस उन्होंने एक्सप्लेन किया, कहाँ से एलन्स की नोट से लेकर इन्होंने दवाई दिया, उसका एक एक्सपर्ट्स मैंने लेके इसमें दे दिया। बाकी आप वो किताब पढ़ेंगे तो और कुछ नॉलेज आएगा, राइट। तो वही है, मैं स्क्रीन शेयरिंग बंद करूं ताकि लोग आगे होस्ट ले सकते हैं।
Yes
Ji, now Ankita ji, you can close the session now.
yes sir, thank you so much sir आज हमारे अ, साथ जुड़ने के लिए। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप आ- आगे भी ऐसे ही हमारे साथ आ, आते रहें और हमारा ज्ञानवर्धन करते रहें। इसी के साथ सात से आठ का हमारा हिंदी सेशन समाप्त होता है और आठ बजे से अब आगे नौ बजे तक इंग्लिश सेशन होगा, जिसके लिए मैं हैंड ओवर करूंगी माइक को नेक्स्ट होस्ट को। I think Ajini ma'am will continue.
Anjali, Anjali.
Okay, Ajini ma'am will continue. So over to you ma'am.
Thank you, Dr.
Thank you sir, thank you all.
Ankita, and thank you, Hindi team.